माजुली असम का प्रमुख पर्यटन स्थल होने के साथ ही भारत का पहला नदी द्वीप जिला भी है। करीब 472 स्क्वायर किलोमीटर क्षेत्र में फैले इस द्वीप के 141 गांवों में करीब 1,78,000 लोग रहते हैं, जिसमें विभिन्न जाति और जनजाति के लोग हैं। यहाँ अमूमन हर घर के नीचे आपको हथकरघे दिख जाएंगे, जिस पर महिलाएं नियमित रूप से पारंपरिक तरीके से बुनाई और कताई का काम करती हैं। हर मिसिंग महिला अपने कपड़े खुद बुनना जानती है। इन्हें लाल, काले और हरे रंग के धागों का प्रयोग खासा पसंद है। सरकार की पूरी कोशिश है कि जनजातीय महिलाओं के हुनर को पहचान मिले। इस क्रम में जिले भर में कई स्थानों पर असम कौशल विकास अभियान के तहत महिलाओं को प्रशिक्षण दिया जा रहा है। राजगुरूबाड़ी गांव स्थित शांति साधना आश्रम में दिया जा रहा यह प्रशिक्षण अपने आप में बेहद खास है।
শান্তি সাধনা আশ্ৰমৰ জৰিয়তে assam skill ডেভেলপমেণ্টৰ প্ৰশিক্ষণ এটা আহিছিলে। তাত আমি তিনিমহীয়া কৰ্চ এটা কৰিম বুলি ভাবিছিলোঁ। তাৰপিছত এতিয়া কৰিয়ে আছোঁ আৰু এই জৰিয়তে আমাৰ সুবিধাও হৈছে বহুতখিনি। ইয়াৰ জৰিয়তে আমি মেচিনৰ সহায়ত ফুল তুলিব পাৰিছোঁ।
আগত ঘৰত ধৰা মাটি তাঁতখনত অলপ কষ্টও হয়, প্ৰতিটো কাঠি বাচিবলগীয়া হয়। ইয়াত মেচিনৰ জৰিয়তে সেইখিনি সুবিধা আছে, এটা কাঠি মৰা ঠাইত চাৰি পাঁচটা কাঠি মাৰিব পৰা হয়। ধৰক এখন গামোচাত যদি মোৰ ঘৰত লাগিছিলে 3 দিন, ইয়াত হয়তো বোলে দুদিনো নালাগিব পাৰে ডাঙৰ ফুলৰ গামোচা।
यहाँ बायोमिट्रिक मशीन और CCTV कैमरे लगे हुए हैं। रोजाना महिलाएं बायोमिट्रिक मशीन में अपना अंगूठा लगाकर अपनी उपस्थिति को प्रमाणित करती हैं। उसके बाद उपस्थिति पंजिका में हस्ताक्षर कर अपने काम में जुट जाती हैं।
ইয়াত য'ত যি যি CC camera আছে, ধৰি লওক বায়'মেট্ৰিক মেচিন আছে, সেই ৰিপৰ্টখিনি মই পঠাব লাগে। গতিকে ইয়াত সুন্দৰভাৱে ইয়াত পৰিচালনা কৰি আছে, সেইবোৰ মই চাব লাগে আৰু কিবা যদি দিগদাৰ হয় মই খবৰ দিব লাগে।
असम सरकार की ओर से जिस अनूठे तरीके से यहाँ प्रशिक्षण दिया जा रहा है, वो अभियान की प्रामाणिकता और पारदर्शिता को बयां करता है।